नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है गर्मियों ने दस्तक दे दी है और इस मौसम में कुछ करता है कि कुछ ठंडा पीने को मिल जाए। तो चलिए आज मैं आप लोगों के लिए एक strawberry milkshake की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसके लिए कुछ बहुत सारे इंग्रेडिएंट की भी ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम रूपम और आप सबका स्वागत करती हूँ MeriRasoyi में। ये देखिए, सबसे पहले हम strawberry को काट लेंगे इस तरह से। इस तरह से आपको छोटे टुकड़ों में इसे काटना है। इसी तरह हम सारे strawberry को छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। आप strawberry को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, अगर आपको पसंद है तो और भी आप ज़्यादा इसे ले सकते हैं। ये देखिए, मैं यहाँ पे काट ली हूँ। मैं यहाँ से नौ से दस strawberry को ऐसे काट कट कर ली हूँ। यहाँ पे डेढ़ सौ एम एल दूध है, थोड़ा सा आइस क्यूब और दूध चिल्ड रखी हूँ मैं, आपको भी चिल्ड लेना है। यहाँ पे देखिए सारे इंग्रेडिएंट को मैं एक जगह रख के आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पे ब्लेंडिंग जार ली हूँ। अब सारे strawberry को मैं यहाँ पे इसमें डाल दूँगी। देखिए, और दो चम्मच चीनी, आप चाहें तो अपने स्वाद के अकॉर्डिंग चीनी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब आइस क्यूब थोड़ा सा इसमें मैं डाल दूँगी। इन सबको डाल के और लास्ट में मैं जो दूध रखी थी उसे भी मैं इसमें डाल दूँगी। अब इस सबको मैं ब्लेंड करूँगी। ये देखिए कितना अच्छा से ब्लेंड हो रहा है और कलर भी देखिए कितना खूबसूरत आ गया है। ये देखिए हमारा strawberry ब्लेंड हो गया अच्छे से, कलर भी काफ़ी बढ़िया आया है। ये देखिए, अब हम चाहें तो इसे छन्नी से छान लीजिए। आपको अगर छानने का है तो छान लीजिए। मैं यहाँ पे छान ली हूँ ताकि कुछ भी अगर एक्स्ट्रा बचा हुआ होगा तो वो हमारा निकल के बाहर आ जाएगा। तो आप भी इसी तरह छान लीजिएगा। अब हम इसको ग्लास में सर्व करेंगे। यहाँ पे मैं एक ट्रे ली हूँ, उस पर मैं ग्लास को रख दी हूँ। अब इधर साइड में strawberry से सजा दूँगी, थोड़ा दो इधर दो इधर ऐसा करके मैं सजा दी हूँ। अब थोड़ा सा यहाँ पे आइस क्यूब जाएगा। अब यहाँ पे हम strawberry को डालेंगे। ये देखिए कितना सुंदर कलर इसका आया है।
अब हम इस strawberry से गार्निशिंग कर देंगे। ये देखिए, अब हमारा strawberry milkshake पीने के लिए एकदम तैयार है। तो आप लोग भी इस तरह से आप अपने घर में बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि कैसा बना है। तो मेरा वीडियो अगर पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।